नमस्कार, मैं sumit kumar, स्वागत है आपका अपने YouTube channel I love student sumit kumar। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो है वो बहुत ही खास है उन बच्चों के लिए जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। आज से मैं क्वेश्चन 1 से लेकर 10,000 क्वेश्चन कंप्लीट कराऊंगा इस चैनल पर, और हिस्ट्री की जो प्लेलिस्ट है वो अलग बना दी गई है। क्लास 1 है, इतिहास टॉप क्वेश्चन 10,000 क्वेश्चन आपको मिलेंगे इसी चैनल पर। प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, सभी क्वेश्चंस का जो पीडीएफ है वो भी आपको मिलेगा। टॉपिक वाइज टॉपिक आपको जो वीडियो है वो मिलेगी आपको। डेली प्रैक्टिस होगी। ये क्लास 1 है फॉर ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। आप तैयारी कहीं से भी कर रहे हैं, आपने इतिहास कहीं से भी बैच लिया हो या आपने बुक से पढ़ा है, अगर आप क्वेश्चन नहीं लगाते तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन याद नहीं आएगा, आप उसमें लगाने में ऑप्शंस में गलती कर देंगे। अगर आपने इन क्वेश्चनों को देख लिया तो गारंटी दे रहा हूं, अगर आपने किताब को पढ़ा भी है, अगर नहीं भी पढ़ा है फिर भी आप क्वेश्चन देखकर आप टिक लगा कर आओगे, यस ये क्वेश्चन मैंने पढ़ा था, जी बिल्कुल सही सुना। तो गाइस इतिहास टॉप क्वेश्चन 10,000 की सीरीज में आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर 1 से शुरुआत करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, तो आप क्वेश्चन स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। ये क्वेश्चन प्राचीन भारत से है। जो हमारी वीडियो अभी शुरुआत से स्टार्टिंग जो हुई है वो प्राचीन भारत से है। इसके बाद मध्यकालीन भारत आएगा, उसके बाद आधुनिक भारत आएगा। इस प्रकार से हम 10,000 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। तो गाइस बताइएगा, अगर आपको आता है इस क्वेश्चन का उत्तर तो प्लीज तुरंत कमेंट कीजिएगा। अगर नहीं आता है तो भी दिमाग में सोच लीजिएगा इसका उत्तर क्या हो सकता है। मैं बिल्कुल सभी प्रश्नों का उत्तर भी बताऊंगा, पीडीएफ भी दूंगा। तो गाइस जो क्वेश्चन है वो कह रहा है मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। आपके पास चार ऑप्शन है, गेहूं, चावल, जौ, बाजरा। तो जो इसका सही उत्तर है वो है जौ। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। मतलब मानव द्वारा सर्वप्रथम जो प्रयुक्त अनाज था वो कौन सा था? जौ। तो मैं आपको बता दूं कि आधुनिक मानव जो समाज द्वारा मुख्य रूप से जो फसलें थी वो कितनी थी? 8 फसलें थी, जिनमें जो सर्वप्रथम जो प्रयुक्त किया गया था वो अनाज कौन सा था? जौ था। तो जौ, गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, सोरगम, राई एवं जई, ये सभी वो यहाँ पर जौ था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर दिया गया है कि भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है। मतलब आपने किताब में पढ़ा ही होगा कि जो मानव का साक्ष्य है वो कहाँ मिलता है। क्वेश्चन करा कि भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है, यानी कहाँ मिला था जब खुदाई की गई थी। तो नीलगिरी पहाड़ियों पर, शिवालिक पहाड़ियों पर, नल्लमाला पहाड़ियाँ या नर्मदा घाटी। तो जो इसका सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो जो इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी नर्मदा घाटी पर भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य मिला था। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और मैं आपको बता दूं भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिला था? नर्मदा घाटी पर। कौन से राज्य में? मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश के पश्चिमी नर्मदा क्षेत्र में मिला। इसकी खोज कब हुई थी? 1982 में। ठीक है, आपको याद रखना है, यहाँ से 2-3 क्वेश्चन आपको कंप्लीट होते रहेंगे। तो 1982 में ठीक है, मध्य प्रदेश में। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दिया गया, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए। यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन आपको बताना है कमेंट में। तो चलिए देखते हैं, कोलिहवा से, यहाँ पर लोहरादेव से, मेहरगढ़ से या टोकवा से। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो जो इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी, यानी लहुरादेव से। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य लहुरादेव से मिले हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीपों में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल कहाँ है? उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित है। कौन सा? लहुरादेव, ठीक है। तो यहाँ से लगभग 8000 ईसा पूर्व से 9000 ईसा पूर्व के मध्य के चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए थे। यहाँ से किसके साक्ष्य प्राप्त हुए थे? चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए थे। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जो अगला क्वेश्चन है, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई कहाँ से प्रारंभ हुई? यानी नवपाषाण काल में, मध्य पाषाण काल में, पुरापाषाण काल में, प्रोटो ऐतिहासिक काल में। तो आपको बताना है इसका सही उत्तर क्या है। तो देखते हैं सबसे पहले इसमें कमेंट बॉक्स में जवाब कौन देता है कि खाद्यान्नों की जो कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी वो कौन से युग में हुई थी? नवपाषाण काल में, मध्य पाषाण काल में, पुरापाषाण काल में, प्रोटो ऐतिहासिक काल में। तो गाइस जो इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी नवपाषाण काल में। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, नवपाषाण काल में। जो यहाँ से साक्ष्य मिलते हैं यानी कौन सी फसल हुई थी, तो यहाँ पर आप बता सकते हैं जौ एवं गेहूं के साक्ष्य मिलते हैं। और मैंने स्थान आपको बताया था कोयलिहवा तथा मेहरगढ़, इन दोनों से। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले यानी वह स्थान कौन सा है? लंगनाज, बीरभानपुर, आदमगढ़, चोपनी मांडो। तो जो इसका सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले इसका जवाब कौन देता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, जो इसका सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं जो इसका सही उत्तर है वो क्या है? आदमगढ़। मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले वह स्थान कौन सा है? आदमगढ़ है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा कि एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं। तो फ्रेंड्स एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं। तो गाइस देखिए चार जो मानव कंकाल निकले थे वो सराय नाहिर राय से निकले थे, और जो तीन निकले थे मानव कंकाल एक ही कब्र से, वो ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, दमदमा से। तो आपको याद रखना एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले दमदमा से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। तो आपको बताना इसका सही उत्तर क्या है। तो मैं आपको बता दूं नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है, तो ये मध्य प्रदेश में है। आपको याद रखना है नवदा टोली मध्य प्रदेश राज्य में अवस्थित है। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? गुफाओं के शैल चित्र के लिए, खनिज के लिए, बौद्ध प्रतिमाओं के लिए, सोन नदी का उपागम स्थल के लिए। तो जो इसका सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो जो इसका सही उत्तर है भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो गुफाओं के शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए? घघरिया से, भीमबेटका से, लेखाइया से, आदमगढ़ से। तो जिसका सही उत्तर है भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए? तो भीमबेटका से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? तो भीमबेटका प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। तो आपको याद रखना है भीमबेटका जो प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, भोपाल, पंचमढ़ी, सिंगरौली, अब्दुल्लागंज, रायसेन। तो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वो कहाँ स्थित हैं? तो वो अब्दुल्लागंज रायसेन में स्थित हैं, आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी शवाधान से प्राप्त हुआ है? ये एसएससी में पूछा गया था। यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन है, ब्रह्मगिरी, बुर्जहोम, चिरांद, मास्की। तो जिसका सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि ऑप्शन बी बुर्जहोम में क्या हुआ था, मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी शवाधान से प्राप्त हुआ था। इससे पता चलता है कि जो मानव थे पहले मरने के बाद जब उसमें कंकाल के साथ कुत्ते को भी साथ में ही दफना देते थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला? तो ये भी आपका हो जाएगा बुर्जहोम से ही ये साक्ष्य मिला, यानी कि मानव के साथ कुत्ते को भी दफना दिया जाता था। बल आगे और जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनकी तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स जो अगला क्वेश्चन है वो है गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं बुर्जहोम से, कोहली हवा से, ब्रह्मागिरी से या संगनकल्लू से। तो जो इसका सही उत्तर है वो यहाँ पर है ऑप्शन ए बुर्जहोम से, गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं बुर्जहोम से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर है? राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर है? गुवाहाटी, बस्तर, भोपाल, चेन्नई। तो इसका सही उत्तर है वो है भोपाल। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में स्थित है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चन आपके लिए करा दिए हैं क्लास वन में। क्लास जो सेकंड क्लास है वो जल्द आने वाली है। तो गाइस अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.